हेलो एवरीवन, नमस्कार, कैसे हो आप? आज देखिए टीचर्स डे है, तो टीचर डे पर वीडियो तो बनता ही है, वीडियो थोड़ा लेट हो गया। तो आज इस टीचर डे पर मैं आपको एक ही एडवाइस देना चाहता हूँ सबको कि चाहे आप किसी भी फील्ड में हो, Stock Market में फुल टाइम कर रहे हो या अपने कोई प्रोफेशन में हो, जॉब में हो, सीखते रहिए, लर्निंग हमेशा करते रहिए। और जिस फील्ड में जैसे आपका इंटरेस्ट है ज़्यादा है, तो उस फील्ड में सीखने के लिए अपना इतना दिन रात एक कर दीजिए कि आप उसमें मास्टर बन जाइए। कभी भी सीखने के प्रति आप कभी भी आलस मत कीजिए कि छोड़ो, क्यों सीखना है, क्यों लर्न करना है। कोई भी फील्ड है, चाहे आप बिजनेस करते हो, जैसे मैंने आपको बताया, या जॉब करते हो, या अपना बिजनेस कपड़े का काम करते हो, व्हाटएवर कोई भी करते हो, तो आपने देखा होगा कि जब तक आप उसमें सीखते नहीं हो, एक्सपीरियंस गेन नहीं आता, तब तक आप उसमें अपने फील्ड में प्रोफेशनल नहीं बनते। तो ठीक ऐसे Stock Market भी ऐसा ही है, जब तक आप इसमें सीखोगे नहीं पूरे अच्छे से, तब तक आप इसमें प्रोफेशनल मास्टर नहीं बनोगे। तो उसके लिए आपको दिन रात एक करना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा। चाहे आप फंडामेंटल में इंटरेस्ट है आपका तो फंडामेंटल डीपली सीखिए, चार्ट में इंटरेस्ट है तो चार्ट डीपली सीखिए, बट सीखिए जरूर। कोई भी काम बिजनेस बिना सीखे, बिना लर्न करे उसमें आप सक्सेस नहीं कर सकते। तो इसलिए लर्निंग हमेशा जरूरी है, कहीं से भी सीखिए, सीखिए जरूर। तो अब आगे बढ़ते हैं। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे BREAKOUT STOCKS और साथ में इंडेक्स के चार्ट देखेंगे। तो BREAKOUT STOCKS में आज हम डिफरेंट है कि इसमें टू बाय साइड में स्टॉक है और थ्री सेल साइड में है। तो इन पाँचों स्टॉक्स का हम एनालिसिस करेंगे। उससे पहले थोड़ा क्विक हम BANK NIFTY, NIFTY सेंसेक्स का चार्ट देख लेते हैं। अगर बात करें आज एट डीआई ने देखिए काफी अच्छी बाइंग करी है थ्री थाउजेंड करोड़ की, और एफआई ने सेवन हंड्रेड करोड़ की सेल किया है। तो अभी जैसे मार्केट नीचे जाएगा तो डीआई एक्टिव हो जाएँगे, वो ज्यादा बाई करेंगे। हमेशा ऐसे ही काफी टाइम से चलता जा रहा है, जब मार्केट डाउन जाता है तो डीआई बाई कर रहे हैं और जब मार्केट ऊपर ब्रेकआउट देता है तब एफआई ज्यादा बाई करते हैं। तो BANK NIFTY का चार्ट देखिए कि BANK NIFTY यहाँ पर एक ये ब्रेकआउट दिया था, बड़ी सी कैंडल बनी थी। तो उसके बाद जैसे हमने डिस्कस भी किया था लास्ट वीडियो में कि गैप डाउन आएगा तो ज्यादा फॉल नहीं आएगा। तो ये अभी देखिए इस कैंडल का ये टू इन साइड बार बन चुके हैं। तो इसके बाद अगर इसके नीचे या अपसाइड जो भी मूव आएगा बड़ा मूव आ सकता है। नीचे इसका सपोर्ट लेवल है फिफ्टी वन टू हंड्रेड और अपसाइड है फिफ्टी वन सेवन फिफ्टी।
तो अगर सपोर्ट लेवल से आपको दिखाई दे कि कोई कैंडल फॉर्मेशन दिखाई दे फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पर इंट्राडे में, तो वहाँ पे आप बाय करके चल सकते हो। और यहाँ से कोई अगर फिफ्टी वन सेवन हंड्रेड के पास सेल सेटअप दिखाई दे तो सेल करके चल सकते हो। अगर फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम में देखिए तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि टू डेज से यहाँ पर कोई बड़ा मूव नहीं है। ये देखिए, ये कल का सेशन, ये आज का सेशन, तो बिल्कुल साइडवेज MARKET है। तो इस साइडवेज में BANK NIFTY में अगर आप ऑप्शन बायर हो तो अवॉइड कीजिए, जब ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन लगे तभी इंटर कीजिए साइडवेज में, अदरवाइज आपका प्रीमियम मीटिंग रहेगा, फिर उसमें आपका लॉस होने की चांसेस ही रहते हैं। और अगर हम बात करें NIFTY के चार्ट की, NIFTY का चार्ट भी आप देखोगे थ्री फोर डेज से ये थोड़ा सा साइडवेज है, बिल्कुल स्लो मोमेंटम देखने को मिल रहा है हमें। तो यहाँ पर भी बात करेंगे तो अपसाइड में ये आप लगा सकते हो इसका यहाँ पर जो इसका हाई बना था, और डाउन साइड में यहाँ से इसने एक बाइंग ली थी अगर जो गैप डाउन हुआ था कल के सेशन में, तो इसका ये सपोर्ट लेवल है ट्वेंटी फाइव राउंड फिगर में और अपसाइड रेजिस्टेंस है ट्वेंटी फाइव थ्री फिफ्टी। तो अगर ये ट्वेंटी फाइव कल के डे में अगर इसके नीचे, लेकिन बड़ा गैप डाउन होता है फिर वहाँ पे सेल नहीं करना है। अगर फ्लैट ओपन होकर ये ट्वेंटी फाइव के नीचे जाता है तो आप इसको सेल राइज करके चल सकते हो। नेक्स्ट टारगेट ट्वेंटी फोर नाइन हंड्रेड और फिर उसके नीचे भी आप सेल राइज करके चल सकते हो। तो आपको थोड़ा सा फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पर क्लियर हो जाएगा। तो ये देखिए आप साइड ये रेजिस्टेंस है इसमें और ये सपोर्ट अभी। तो अगर ये ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आज के लो के नीचे भी निकलता है तब भी इसमें प्लान कर सकते हो, लेकिन अगर ट्वेंटी फाइव के नीचे और निकले तब आप इसमें और ऐड कर सकते हो। तो इस तरह से आप सेल राइज करके चल सकते हो। बाय तभी कीजिए या तो कोई नीचे डिप से कहीं से सपोर्ट लेवल ले, अगर कोई सपोर्ट लेवल दिखाई देगा तो मैं आपको ये अपने पब्लिक टेलीग्राम चैनल पर चार्ट पे जरूर शेयर करूँगा। ये हमारा जो पब्लिक टेलीग्राम चैनल है इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में पिन किया हुआ मिल जाएगा, तो वो आप लिंक पर क्लिक करके ज्वाइन करें कि फेक चैनल में ज्वाइन मत हो जाना। हाँ, ये मेरे को याद आ गया। तो ये देखिए मैंने जो आपको स्क्रीनशॉट डाला था, ये मैंने इसलिए डाला था कि एक मुझे मैसेज आया था कि आ, आप क्या किसी स्टॉक को प्रमोशन करोगे टेलीग्राम चैनल पर, आपको पर उसका फाइव थाउजेंड मिलेगा। तो हमने वहाँ पे क्लियरली मना करा, ऐसे काफ़ी ऑफर आते रहते हैं। तो मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि ऐसे जो टेलीग्राम के फेक चैनल है जहाँ पे आपको लगे कि स्टॉक प्रमोशन हो रहा है कुछ ऐसे, तो वहाँ पे थोड़ा सा अवेयर रहे आप। कोई भी स्टॉक्स में एंट्री करते हो तो चेक कर लीजिए कि स्टॉक के फंडामेंटल क्या है, तभी उसमें एंट्री कीजिए।
तो मैं उसके जस्ट उसके साथ जस्ट मैं किडिंग कर रहा था कि कि अगर आपने करना है तो ठीक है, पर फाइव लाख तो मुझे पता है कि फाइव लाख तो देगा नहीं वो। तो मैं उसके साथ ऐसे थोड़ा से मजे भी कर रहा था, तो मैंने उसको क्लियरली मना कर दिया। तो ऐसे मैसेज कई बार आते हैं, तो आप ध्यान रखिए कि आप उस चैनल ऐसे फेक चैनल में कहीं ज्वाइन मत हो। तो बैंक निफ्टी का क्लियर हो गया, निफ्टी भी क्लियर हो गया। अब हम बात करते हैं सेंसेक्स की। सेंसेक्स का चार्ट भी आपको थोड़ा सा ऑलमोस्ट ये देखिए निफ्टी के चार्ट की तरह ही लगेगा। यहाँ पर आपको साइड में रेजिस्टेंस है इसका एटी टू सेवन हंड्रेड और हम बात करें अगर आज का ये लो के नीचे जाता है एटी वन एट हंड्रेड के नीचे, तो इसमें और भी सेल साइड में मोमेंटम जा सकता है। सपोर्ट लेवल है एटी वन फाइव हंड्रेड। अगर एटी वन फाइव हंड्रेड निकल जाता है तो इसमें और भी बड़ी गिरावट आ सकती है। तो कल इसमें सेंसेक्स में वीकली ऑप्शन की एक्सपायरी रहेगी, तो बिल्कुल सोच समझ के ट्रेड लीजिएगा। अगर आपको लगे कि साइडवेज है तो बिल्कुल भी ट्रेड मत लीजिए, अवॉइड करिए साइडवेज में। तो ये था निफ्टी बैंक निफ्टी सेंसेक्स पर अपडेट। अब हम बात कर लेते हैं BREAKOUT STOCKS हमारे आज के बाई साइड में और सेल साइड में। तो पहला जो बाई साइड में जिसमें ब्रेकआउट आया है, स्टॉक का नाम है कोफ्रेज लिमिटेड। यहाँ पर देखिए कि इसमें ऑलरेडी नीचे से एक रैली बनी थी, फिर प्राइस नीचे गया यहाँ पर, और इसमें आप देख रहे हो कि यहाँ पे राउंडिंग पैटर्न बना। ब्रेकआउट देने से पहले जस्ट इसने टू थ्री साइडवेज रहा, थोड़ा सा मोमेंटम रहा। अभी प्राइस है इसका six five double five zero. तो कल अगर मान लीजिए इनकेस ये हंड्रेड पॉइंट नीचे मिल जाता है तो रिस्क रिवॉर्ड बेटर रहेगा, तो सिक्स फोर फाइव जीरो के आसपास एक बेटर एंट्री रहेगी। तो अपना स्टॉप लॉस आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो, risk reward one is two. Target इसमें नेक्स्ट टारगेट रहने चाहिए, ये टारगेट में भी कल ना आए नेक्स्ट वीक आ सकते हैं, तो सिक्स एट डबल जीरो का ये नेक्स्ट टारगेट रहने चाहिए, जहां से ये फेब ट्वेंटी फोर से वन साइड नीचे आया था। तो ये स्टॉक ऐसा है कि वन साइड नीचे भी जाता है, वन साइड अप भी जाता है। तो इसमें जो भी आप प्लान करोगे शॉर्ट टर्म इंट्राडे, तो स्टॉप लॉस के साथ ही ट्रेड करना, कि ये ऐसा नहीं कि आप इसको होल्ड करते रहो। तो मेरे अकॉर्डिंग आज का स्टॉप लॉस जैसे जो आज का लो है तो ये स्टॉप लॉस बनता है, तो इसलिए जितना डिप में एंट्री मिलेगी उतना इसमें ज़्यादा बेटर रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक की बात करें, नेक्स्ट स्टॉक है टाइटन लिमिटेड। ये स्टॉक भी देखोगे तो आपको यहाँ पे कुछ इसमें पैटर्न दिखाई दे रहा है आपको, ये देखिए ये इसमें टू राउंडिंग पैटर्न, एक स्मॉल सा यहाँ पर फिर स्मॉल राउंडिंग पैटर्न, या इसको आप ये भी कह सकते हैं, कुछ इसको ये कह देंगे कि ये कप और हैंडल पैटर्न भी बन गया है। तो जैसे आपको सही लगे आपको समझ आना चाहिए कि चार्ट क्या बता रहा है। तो ये काफी देर से ब्रेकआउट देने के बाद काफी दिन ये साइडवेज सा रहा, फाइनली इसमें ब्रेकआउट आया आज। तो इन केस अगर ये यहाँ पे रीटेस्ट करता है 3650 के आसपास तो वहां पे एक बेस्ट एंट्री रहेगी। नेक्स्ट टारगेट इसमें 3800 और 3900 के पास, तो ये टारगेट रहने चाहिए। तो इसमें यहाँ से इसमें भी 100 पॉइंट अगर करंट प्राइस में भी लेते हो तब भी आप एंट्री कर सकते हो, बट उसमें फिर आप अपने अकॉर्डिंग स्टॉप लॉस मेंटेन कीजिए। Risk reward one is to two के का अकॉर्डिंग ही आप उसमें अपना ट्रेड प्लान कीजिए। लॉन्ग टर्म के लिए बात करूँ तो लॉन्ग टर्म के लिए टाइटन स्टॉक बढ़िया है। जितना आप इसको गिरावट में खरीदोगे, जब ये जब जब देखोगे इसमें बड़ी गिरावट आती है उसके बाद से ये बड़ा मूव जरूर देता है। तो ये दोनों थे हमारे बाई साइड में। अब बात करते हैं सेल साइड में। सेल साइड में देखिए एक स्टॉक है B E L। B E L और बी एच ई एल दोनों स्टॉक साथ साथ चलते हैं, दोनों स्टॉक बाई बाई है। इसमें देखिए कि ये कैंडल जो आज की कैंडल बनी 1 2 3 4 5 डेज इसमें देखिए साइडवेज मूव था, आज इसने ब्रेकडाउन दिया, एक मारूबोजू कैंडल भी बनी है। तो नेक्स्ट इसमें टारगेट बिल्कुल शॉर्ट टर्म का टारगेट रहेगा इसमें 284 और 280, बट इसमें एंट्री करनी है अगर आज के लो के नीचे जाता है तभी एंट्री कीजिए। कई बार ऐसा होता है कि कोई न्यूज आ जाती है या ये गैप अप ओपन हो जाता है फिर सस्टेन हो जाता है तो अपसाइड भी जा सकता है, क्योंकि इसमें नियरेस्ट सपोर्ट लेवल यहाँ पे है। तो अगर 280 के नीचे चला जाता है फिर इसमें और भी बड़ा मोमेंटम आ सकता है 230 तक। तो ये स्टॉक में अगर आपने कहीं शॉर्ट टर्म में बाय करके रखा है तो इसमें अपने अकॉर्डिंग स्टॉप लॉस रखिए। ये स्टॉक क्योंकि देखिए काफी दिनों से इसमें देखो रहे तो आप ये देखिए कि ये लोअर लो बनाता जा रहा है, अभी हायर हाई नहीं बना रहा, ये काफी देर से लोअर लो बना रहा है, तो इसलिए इसका डाउन ट्रेंड है अभी तक। तो देखते हैं ये डाउन ट्रेंड कब तक चलता है। और इसी का दूसरा आप देख सकते हो, दोनों में से एक में एंट्री कीजिए, दोनों साइड में। ये दूसरा है बी एच एल, तो इसमें भी कुछ मोमेंटम आप देख रहे हो कि ऐसा ही है ये। यहाँ पर आप देखिए कि इसमें एंट्री तब कीजिए कि अगर मान लीजिए ये 280 के पास मिल जाता है, यहाँ पर ये रिटेस्ट करता है तो फिर निकलता है, ब्रेकडाउन देता है, तब इस, आप इसमें एंट्री प्लान कीजिए। और इसमें भी एंट्री आप देख सकते हो स्टॉक जो टारगेट है 230 तक ये इसके नेक्स्ट टारगेट जा सकते हैं धीरे धीरे अगर यहाँ से जाता है। बट ये काफी दिनों से ये देखिए जो इसमें मोमेंटम आया है वॉल्यूम बिल्कुल लो है, तो अलर्ट इसके लिए भी रहना है कि अगर ये कोई ऐसी ग्रीन कैंडल से बना देता है वॉल्यूम के साथ, तब इसमें अपसाइड मोमेंटम भी आ सकता है, फिर इसमें अपसाइड मोमेंटम आएगा ये 300 तक। तो इस बात का भी आप ध्यान रखें। जैसे देखोगे यहाँ से एकदम से स्पाइक आया था फिर अब चला गया था, तो इस तरह से इसमें भी आ सकता है। तो जो भी आप ट्रेड प्लान करोगे बिल्कुल एक टाइट स्टॉप लॉस के साथ। तो इन दोनों में से आप एक एंट्री लीजिए। नेक्स्ट जो हमारा स्टॉक रहेगा सेल साइड में रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड। रिलायंस में देखोगे तो ये आज इसमें एक इंगल्फिंग बेरिश कैंडल बन गई है। तो इंगल्फिंग बेरिश कैंडल के बनने के बाद इसका नेक्स्ट टारगेट रहना चाहिए टू नाइन फाइव ज़ीरो और then two nine double zero और टू एट सेवन ज़ीरो, ये इसके नेक्स्ट टारगेट रहने चाहिए। इसमें सेल साइड एंट्री प्लान कीजिए अगर आज के लो के नीचे जाए, या फिर आपको ये मिल जाता है इनकेस थ्री थाउज़ेंड के पास, थ्री थाउज़ेंड के पास, तब आप इसमें सेल एंट्री प्लान कर सकते हो। तो इस तरह तो जो भी आपको पहले लेवल मिले उसके अकॉर्डिंग सेल साइड में कर सकते हो। और आज का जो लास्ट स्टॉक है वो भी काफी टाइम से, लास्ट स्टॉक का नाम है कोयल इंडिया। ये स्टॉक में देखिए एक काफी दिनों से एक चैनल में ट्रेड कर रहा था यहाँ पर, तो ये चैनल का भी ये ब्रेक डाउन आज की डेट में आ गया है। तो इसमें सेल साइड में अगर एंट्री करनी है तो 495 के नीचे कीजिए, नेक्स्ट टारगेट 484 और देन 460 के ये टारगेट रहने चाहिए। लेकिन काफी दिनों से इसमें भी देखिए कंटिन्यू रेड कैंडल बनाता जा रहा है, गैप अप ओपन होता है तो फिर आपको वेट एंड वॉच करके तभी आप एंट्री प्लान कीजिए। तो इसलिए मेरे साथ में डिस्क्लेमर रहेगा कि मैं आपके साथ जो भी चार्ट शेयर कर रहा हूँ सिर्फ टेक्निकल चार्ट के बेस पर बता रहा हूँ। हो सकता है कल को कोई इसमें न्यूज आ जाए, चार्ट रिवर्स हो सकते हैं किसी भी स्टॉक्स में, या अभी कोई इवनिंग में कोई न्यूज आ जाए तो न्यूज बेस किसी भी साइड में, में रिवर्सल मूव आ सकता है। तो इसलिए जो भी आप एंट्री प्लान करोगे तो आप अपने रिस्क रिवॉर्ड रखिए, मनी मैनेजमेंट कीजिए और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह जरूर लीजिए। साथ में अपनी सेल्फ स्टडी जरूर कीजिए। जैसे मैंने आपको पहले कहा था कि आप लर्निंग कीजिए, जितना आप लर्निंग करोगे आपको कॉन्फिडेंस तभी आएगा किसी भी एंट्री लेने के लिए। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो हमारा टेलीग्राम चैनल है इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट में पिन किया हुआ लिंक है, लिंक पर क्लिक करके ही ज्वाइन कीजिए। यहाँ पर देखिए आज मैंने आपको ये रामा स्टील का चार्ट सेंड किया था जिसमें आज ट्वेंटी परसेंट अपर सर्किट भी लग गया था इसमें। आज की वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।